सब्सक्राइब कीजे हमारे इस चानल को और बेल आइकन जरूर दबाएं बाट सेप पर जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जय मातादी जरूर लिखे कुंभराशी वालों के लिए यह साल मिला जुला परिनाम लेकर आ सकता है वैवाहिक जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है या उनसे आपके रिष्टे बिगड़ सकते हैं केतु के नवम भाव में गोचर करने के कारण आपके पिता का स्वास्थ्य सामान्य रह सकता है सेहत का ध्यान रखें आपको तीर्थ यात्राएं करने के काफी अफसर मिल सकते हैं आपके जीवन साथी से संबंध बिगड सकते हैं थोड़ा संभल कर चलें डौट शनी देव के पहले भाव में गोचर करने के कारण आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहने वाला है ग्रुरु के दूसरे भाव में गोचर करने के कारण आपको आर्थिक कारियों में अच्छे अफसर मिलने के संकेत हैं आपकी आर्थिक स्थिती बहुत ही अच्छी रह सकती हैं। राहु के तीसरे भाव में गोचर के कारण आपका जोश्व उत्साह बहुत ही उचे रह सकता है। मगर आपके वैवाहिक जीवन को जैसे ग्रहन लग सकता है। अपने वैवाहिक जीवन पर ध्यान दें। सेहत में उतार चड़ाव देखने को मिलेंगे.